भारती के घर सोने के शिवलिंग विराजित हो जाते हैं, जो आज तक गांव में किसी के भी यहाँ नहीं हुए थे। अब देखो कैसे नंदा को जलाती हूँ। बड़ा भक्ति भक्ति कर रही थी, औकात तो हरदम पैसे वाले की ही रहेगी, भक्ति की भी और पैसे की शक्ति की भी।
सुना है शंकर भी शिवलिंग विराजित कर रहे हैं।
अरे जी, वो पत्थर का शिवलिंग ले आए हैं, वही काफी होगा। मैं तो अभी उसे व्हाट्सएप कर देती हूँ। और भारती नंदा के अलावा बाकी औरतों को भी सोने के शिवलिंग की फोटो भेज देती है। नंदा फोटो देखती है, पर उसे जरा भी जलन नहीं हुई। वो हाथ जोड़कर शिवजी की छवि के आगे नमन करती है। हे शंभू, जैसी कृपा मेरे परिवार पर बना रखी है, वैसी मेरी दोस्त के यहाँ पर भी बनाए रखना। और उधर रोज भारती के घर सोने का शिवलिंग देखने के लिए औरतों की भीड़ लग जाती थी। भारती ये देखकर बहुत इतराती है, मगर रुद्र को ये सब अच्छा नहीं लगता, तो वो गंगा से मिलने चला जाता है।
आज गंगा क्यों नहीं आई?
दिन बीत रहे थे, एक दो तीन चार करते हुए हफ्ता बीत गया। अब भारती के घर औरतों ने आना बंद कर दिया था और उधर रुद्र भी गंगा का इंतजार करते करते थक गया था, मगर वो मंदिर नहीं आई।
क्यों तड़पा रही हो तुम मुझे गंगा? क्यों क्यों?
और रुद्र कांपते पांव के साथ मंदिर की सीढ़ियों पर पांव तो रखता है, मगर अंदर नहीं जाता।
नहीं, मुझसे नहीं होगा। जब मैं तुझको मानता ही नहीं हूं शिव, तो मैं क्यों आऊं तेरे पास? अगर तू है तो तू ही चलकर आना मेरे पास, और नहीं आ सकता तो मेरी गंगा को तेरी कैद से आजाद कर दे, आजाद कर दे।
रुद्र इमोशनल हो गया था और वो अपनी बाइक स्टार्ट कर पहुंच जाता है शराब के अड्डे पर। उधर नंदा और गंगा ने मंदिर की बजाय अपनी माटी के शिवलिंग की ही बहुत निष्ठा से पूजा करना शुरू कर दिया था। माँ, तू आराम कर ले, मैं बैठी हूँ ना यहाँ मेरे शिव के साथ, मैं इनका पूरा ध्यान रखूंगी। और नंदा आराम करने अंदर चली जाती है। दूसरी ओर सेठों की सेठानी भारती फकीरों की तरह घर की सीढ़ी पर अपना माथा पकड़ कर बैठी थी।
ओहो, क्या लुट गया अब तुम्हारा? हाँ, ऐसे क्यों बैठी हो तुम?
इतना खर्चा करके सोने का शिवलिंग मंगाया और ये मुई औरतें चार दिन से ज्यादा इसको सींचने नहीं आई। अब कोई इसे देखने आ ही नहीं रहा। आप तो जानते हैं, मैं जब तक इतरा ना लूं मेरा पेट गुड़गुड़ाता रहता है।
अच्छा, कब तक औरतों के भरोसे रहोगी? थोड़ा जल दूध तुम भी चढ़ा दिया करो।
हम्म, भारती बस हाँ हाँ ही करती रही, मगर उसने शिव की आराधना पूजा कुछ भी नहीं की और सोने का होकर भी उसके भाग्य में शिव की महिमा थी ही नहीं। वहीं उधर गंगा मस्ती से अपने माटी के शिवलिंग के लिए भजन गा रही थी। मेरी झोपड़ी के भाग सारे खुल जाएंगे, शंभू आएंगे, शंभू आएंगे तो अंगना सजाऊंगी, दूध चढ़ाकर उन्हें मैं मनाऊंगी, शंभू आएंगे। तभी बाइक पर सवार रुद्र गंगा के घर के बाहर आ धमकता है। उसने खूब शराब पी थी और वो नशे में झूम रहा था।
हो गया तुम्हारा बस, हो गया ना?
इस बार गंगा चेतना में नहीं थी तो उसकी सीधे नजर रुद्र के चेहरे पर पड़ती है। जितना तेज था उसके चेहरे पर वही शिव वाला तेज, शांत चेहरा, लेकिन इतना क्रोध लग रहा था जैसे अभी तीसरी आंख खोलकर आया हो और तांडव शुरू करने वाला हो।
तुम पागल हो क्या, जो मुझे पागल कर रही हो? मैं कब से रोज जाकर मंदिर पर तुम्हारी एक झलक का इंतज़ार करता रहा और तुम यहाँ बैठी रही मुझसे दूर।
तुम यहाँ मेरे घर तक क्या लेने आए हो यहाँ? और क्या तुमने शराब पी है? ये सब करके तुम खुद को ज़्यादा हीरो समझ रहे हो क्या? मैं तुम जैसे लड़कों से बात नहीं करती हूँ। गंगा उठकर जाने लगती है कि तभी रुद्र उसके आँगन के अंदर प्रवेश करता है और उसका हाथ थामता है। आज पहली बार दोनों एक दूसरे के आमने सामने थे, आँखों में आँखें मिलाते हुए।
मुझ जैसे मतलब? बोलो, मुझ जैसे क्या? बोलो ना, क्या मतलब मुझ जैसा?
तुम जैसा नास्तिक? अब हाथ छोड़ो मेरा, छोड़ो रुद्र।
नहीं छोड़ूँगा। क्यों? गुस्सा आ रहा है मुझ पर? आ रहा है ना? तो मारो मुझे, मारो ना। इसी बहाने छुओगी तो सही।
गंगा के आँगन में बैठे शिवलिंग के पास दोनों का ये प्रसंग चल रहा था, जिसे कैलाश पर बैठे शिव पार्वती जी का जोड़ा देख मुस्कुरा रहे थे। भगवान, आप मुस्कुरा रहे हैं? ये मूर्ख आपका और आपकी भक्त का अनादर किए जा रहा है और आप मुस्कुरा रहे हैं?
प्रिय, जो कहानी जैसे लिखी है, वो वैसे ही घटित होगी। मैं तो ये देखकर मुस्कुरा रहा हूँ कि रुद्र गंगा जो मिलके भी ना मिले, जो दूर होकर भी दूर ना हो सके। देखो कैसे एक दूजे के सामने है आज।
पार्वती जी भी शिवजी की बात समझकर मुस्कुरा देती हैं। रुद्र की बातों से गंगा को और अधिक चिढ़ हो रही थी। छी, जब देखो छूना छूना छूना, तन को क्या छुओगे तुम? पहले मेरे मन को तो छूकर दिखाओ। शायद तुमको याद नहीं, मैंने क्या कहा था कि मैं किसी भी नास्तिक से नहीं रीझूँगी, तो बेहतर होगा कि तुम चले जाओ, समझे? और गंगा रुद्र का हाथ झटक कर अंदर चली जाती है और दरवाज़ा बंद कर लेती है। क्या हुआ बिटिया, तू इतनी बेचैन क्यों लग रही है? और बाहर कोई था क्या? तेरी आवाज़ें आ रही थी। नहीं माँ, बेचैन मैं नहीं, मैं तो शंभू शंभू है ना मेरे साथ, तो कैसी बेचैनी? और वो तो मैं उन्हीं से बात कर रही थी। एक वही तो है मेरा दोस्त जो हर पल मुझे सुनता है, वरना मेरी माँ को तो कहाँ ही फुर्सत मिलती है मेरी बात सुनने की। <laughs> गंगा नंदा के गले लगती है और अपने मन में सोचती है, रुद्र के बारे में माँ बाबा को बताकर मैं इनको परेशान नहीं करूँगी। वैसे भी उस पागल लड़के की वजह से माँ और भारती मासी की दोस्ती क्यों खराब करूँ? नहीं, मुझे ये सब हैंडल करना होगा। रुद्र बाहर खड़ा खड़ा किलस रहा था कि तभी उसकी नज़र माटी के शिवलिंग पर पड़ती है।
सब चीज़ तुमसे ही शुरू होकर तुम पर ही अटक रही है ना? तो गंगा, तुम यही चाहती थी ना कि मैं ये माटी के शिवलिंग के आगे झुकूं, है ना? तो लो, मैं झुकता हूँ, देता हूँ इसे पानी, इतना पानी की बस।
और रुद्र नशे में शिवलिंग को खूब जल चढ़ाता है, इतना कि शिवलिंग गलना शुरू हो जाता है और इस बात से अनजान रुद्र वहाँ से लौटकर अपने घर आ जाता है और सो जाता है। तभी रुद्र को एक सपना आता है जिसमें वो मंदिर के सामने खड़ा था। वो देखता है कि दरवाजे के एक तरफ़ उसकी माँ भारती गहनों से लदी फदी खड़ी थी और उसकी ओर हाथ फैला रही थी और दूसरी ओर खड़ी थी रुद्र की गंगा। वो भी मुस्कुराते हुए रुद्र की ओर हाथ फैला रही थी। रुद्र दोनों को अपना हाथ देता है और रुद्र को मंदिर के अंदर ले जाती है।
मैं आज मंदिर में खड़ा हूँ, पहली बार। ये कैसे सपने में आ गया हूँ मैं?
तभी वो देखता है कि भारती उसे सोने के शिवलिंग की ओर खींच कर ले जा रही थी और गंगा उसे माटी के शिवलिंग की ओर, और रुद्र बीच में झूल रहा था। कभी भारती उसे खींचती तो कभी गंगा उसे खींचती। रुद्र, तुम इधर आओ, अपनी माँ के वैभव और दौलत की ओर। नहीं रुद्र, तुम इधर आओ, शिव की भक्ति की ओर, जो माटी से शुरू होकर माटी में समाना जानती है। इधर आओ रुद्र। रुद्र घबरा जाता है कि तभी मंदिर की घंटियां बजती है और वो देखता है कि अचानक से माटी का शिवलिंग पिघलने लगता है। वहां खड़ी उसकी माँ भारती हंस रही थी। गंगा और उसकी माँ नंदा रो रही थी। देखा, मैंने कहा था ना, आखिर में शिव भी उसी का है जिसके पास दौलत है। शिव सबका है, अमीर गरीब का भेद हम करते हैं, मेरा भोला नहीं। ये माटी का शिवलिंग तो ढह गया, मगर मेरे मन का शिवलिंग कैसे ढहेगा भारती? रुद्र देखता है कि गंगा जमीन पर बैठी बैठी फूट फूट कर रो रही थी। रुद्र उसके कांधे पर हाथ रखता है। क्यों किया तुमने रुद्र, ये क्यों किया, क्यों किया? <laughs> मेरा शिवा। <laughs> रुद्र गंगा के आंसू देखकर घबरा जाता है और अपने सपने से उठता है। उसका नशा भी उतर चुका था, वो पसीना पसीना था, शर्म से भी और घबराहट से भी। माँ तू सो जा, मैं एक बार मेरे भोले को संभाल आती हूँ। और गंगा दरवाजा खोलकर आंगन में आकर देखती है तो वहां शिवलिंग के स्थान पर केवल गली हुई माटी पड़ी हुई थी। ये देखकर गंगा का दिल चकनाचूर हो जाता है और वो वहां जाकर माटी में ही गिरकर खूब रोती है। नहीं नहीं, ये क्या हो गया? ये कैसी नाराजगी दिखाई है तूने मेरे शंभू? तू रूठ गया है क्या मुझसे, जो मुझ गरीब के द्वारे आकर भी तू ओझल हो गया? <laughs> ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया? गंगा आंसू बहा ही रही थी कि तभी उसे रुद्र का ख्याल आता है। रुद्र, ये तुमने क्या किया? तुम मुझसे प्यार करने का दावा करते रहे और ये भी ना जान सके कि मेरी जान मेरी शिव भक्ति में बसती है। अब तो तुम पर क्रोध भी नहीं आ रहा है, बस तरस आ रहा है। पर मैं मेरे शिव को जाने नहीं दूंगी, मैं फिर से बनाऊंगी। गंगा अपने आंसू पोंछकर हिम्मत करके फिर से अपना माटी का शिवलिंग बनाने की कोशिश कर रही थी। बदहवासी वो अपने चेहरे तक पर भी मिट्टी पोंछ चुकी थी, मगर उसके कांपते हाथ शिवलिंग को आकृति नहीं दे पा रहे थे और वो थक जाती है। और अगले ही पल उसके दो मुलायम हाथों पर दो और हाथ आ जाते हैं जो रुद्र के थे। गंगा चौंक कर देखती है तो रुद्र आंखों में आंसू लिए हुए उसके पास बैठा था। अब क्या करने आए हो यहाँ?
रो नहीं गंगा, हम मिलकर फिर से बना लेंगे हमारा शिवलिंग।
तो देखिए, क्या शिव शंभू के आशीर्वाद से रुद्र और गंगा के रिश्ते की ये शुरुआत है, और क्या भारती और नंदा के अमीर गरीब के फेर में ये दो प्रेमी का प्यार कुचला तो नहीं जाएगा? जानने के लिए देखते रहिए गरीब वर्सेस अमीर की शिव भक्ति, केवल kaka tv पर। Thanks for watching. Please do like, share and subscribe and do comment your views also.